चाइनीज़ यहाँ पे नहीं रहे। कुछ इशू ये था कि सिक्योरिटी का,
और उन्होंने आज एक चाइनीज़ एम्बेसी जो इस्लामाबाद में, उन्होंने pakistan की हुकूमत को कहा है कि इन्वेस्टिगेशन कराएं कि ये gwadar में क्यों हमारे लोगों पे हमले हुए हैं।
जय हिंद दोस्तों, Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों 14 अगस्त को जब pakistan अपनी आज़ादी मना रहा है तो bla ने pakistan को एक तोहफा दिया है। bla ने balochistan में हमला किया है, जिसमें उन्होंने चीनी नागरिकों को टारगेट किया है जो balochistan में gwadar के लिए जो cpec का हिस्सा है उसके लिए काम कर रहे थे। तो उसके बाद pakistani media बहुत ही ज़्यादा डर गया है। pakistani media कह रहा है कि चीन के वाइस प्रेसिडेंट pakistan आए थे और उसके बाद bla ने pakistan की आज़ादी के मौके पे ये हमला किया है। और इसके बाद चीनी जो एम्बेसी है pakistan में, उन्होंने pakistan को लताड़ा है कि वो चीनी नागरिकों की सुरक्षा नहीं कर रहे। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए और इंतजार न करके ये वीडियो देखते हैं।
balochistan में दहशतगर्दों का एक और वार।
कि balochistan में अटैक हुआ है चाइनीज़ के, chinese engineers के ऊपर, जिसमें bla ने ये जिम्मेदारी, balochistan liberation army जो सी है, उन्होंने ये अपना जिम्मेदारी लिया कि भाई हमने अटैक किया। और उनका ये कहना है कि 4 इंजीनियर्स को हमने मारा है और पाकिस्तानी जो साथ थे उनमें से भी 7-8 पाकिस्तानी हैं जिन्हें हमने मारा है। क्या कहना चाहेंगे, आज़ादी का दिन है, आज़ादी की रात है pakistan में, और हम इस तरीके से आज भी ये इन इशूज़ में फंसे हुए हैं।
मेरा ख्याल है कि हमारे दुश्मनों को जो अभी रिसेंटली cpec के ऊपर 10 साल की जश्न मनाया गया है वो हज़म नहीं हो पाया और वो इसी तगोदो में थे कि किसी तरह इनकी जो खुशी को जो है ना मातम में बदल दिया जाए। और ये मुझे उसी तनाजुर में लग रहा है जो चाइनीज़ के ऊपर अटैक किया गया है।
ठीक है, हाँ हाँ। नहीं, हमारे दुश्मन कौन है? balochistan के लोग खुद कह रहे हैं हम cpec को रुकवाएंगे, हम gwadar को रुकवाएंगे। वो तो balochistan के, क्या balochistan के लोग हमारे दुश्मन हैं?
हर वो बंदा दुश्मन ही कहलाएगा जो pakistan की तरक्की में रुकावट बनेगा।
ज़बरदस्त तरीके से राइट दे दिए जितने उनके राइट बनते हैं।
नहीं, आप सिर्फ फोकस कर रहे हैं balochistan के लोगों के राइट के ऊपर।
नहीं, उसकी, उसका इशू ये है ना, लाहौर में बैठे हैं बात करें तो यहाँ पे तकरीबन गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटीज़ 10-15 तो एटलीस्ट होंगी।
मेरी मेरी बात मैं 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 बता
balochistan में अगर हम बात करें कितनी गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटीज़ हैं, गैस वहाँ से निकलती है, यूज़ यहाँ पे होती है, उनके पास गैस नहीं है, मादनियात वहाँ से निकलते हैं, कभी china ले जाता है, कभी pakistan वो यूज़ करता है। तो उन, उस हवाले से मैं बात कर रहा हूँ।
नहीं, वो देखें जैसे ही हालात वो नॉर्मल होंगे वो लोग उस बात को समझेंगे कि डेवलपमेंट हमारा हक है।
ये आप सोचें कि किस कदर कितनी अरबों बिलियन डॉलर जो है ना वहाँ इन्वेस्ट किए pakistan और pakistan के साथ china ने भी।
ठीक है, ठीक है,
अब अगर जिन लोगों को ये तकलीफ़ है असल में वही इसके ख़िलाफ़ हैं, वो बात को उस तरफ लाना नहीं चाहते कि gwadar की जो है ना वो डेवलपमेंट हो, china के साथ आगे मज़ीद काम हो।
डेवलपमेंट हो, कंस्ट्रक्शन,
तो गैस की बात की है, गैस का जो है ना फ़ायदा ये आपको gwadar की शक्ल में नज़र आएगा मज़ीद आने वाले दिनों में।
ठीक। लेकिन जो सिचुएशन नज़र आ रही है, पहले भी कुछ टाइम cpec का काम रुका रहा, चाइनीज़ यहाँ पे नहीं रहे, कुछ मतलब ये था इशू था कि आपने पैसे नहीं दिए और कुछ इशू ये था कि सिक्योरिटी का। क्या आपको लगता है कि ये ऐसे वाक़यात फिर से होंगे तो दोबारा से काम रुक जाएगा और चाइनीज़ जो से हैं वो यहाँ पे आने से कतराएंगे, थोड़ा डर फील करेंगे?
नहीं, जितनी उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर दी है वो डरने वाले नहीं हैं।
ठीक है।
यहाँ पे भी इंशाल्लाह वो ऐसे ही करेंगे। अगर वो कुछ देर रुका रहा और दोबारा वो इसमें आ गए हैं कि जी हम लगाते हैं, हम काम आगे लेके चलते हैं, इसका मतलब कि वो बदल नहीं हुए, वो लेके चलेंगे।
हम्म, हम्म।
आज अगर चार बंदे उनके कोई शहीद हुए हैं, मरे हैं, तो हम ये समझते हैं कि वो इस चीज़ से पीछे नहीं हटेंगे। वो ज़रूर जो कौमें तरक्की करती हैं वो कुर्बानियाँ दे के करती हैं।
दो दहशतगर्दों ने अ, अभी हाल ही में आपको पता है चाइनीज़ वाइस प्रीमियर pakistan आए हुए थे, pakistan की आज़ादी का दिन है और सुनने में ये आ रहा है कि जो मजीद ब्रिगेड है उन्होंने अ, अ, इसको हमला किया है चाइनीज़ के ऊपर। एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है कि जो चाइनीज़ हैं वो pakistan से बड़े नालां हैं और उन्होंने आज एक चाइनीज़ एम्बेसी जो इस्लामाबाद में उन्होंने pakistan की हुकूमत को कहा है कि इन्वेस्टिगेशन कराएं कि ये gwadar में क्यों हमारे लोगों पे हमले हुए हैं। अगर china जैसा मुल्क जो pakistan के बड़ा करीब है वो भी ये कह रहा है, और जो बलोच मिलिटेंट्स ग्रुप हैं जिसमें bla का एक मजीद ब्रिगेड जो है उन्होंने इस अटैक को क्लेम किया है। सो pakistan की जो रे, जो जिसे कहते हैं ना वो रेटिंग बड़ी नीचे आ रही है। और pakistan के अंदर जो जिसे वो कहते हैं ना एसिमेट्रिक वायलेंस, जिसको आप मिलिटेंसी या ये चीज़ें कह लेते हैं, ये बड़ा कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है। और इसको अगर आप देखें कि ना तो हमें काउंटर टेररिज्म ऑपरेशंस हम प्रॉपरली कर सकें हैं, ना हम चाइनीज़ को विन कर सके हैं, ना हम bla या जो बलोच मिलिटेंट्स हैं उनके हवाले से कुछ चीज़ें हमसे क्लियर हो पा रही हैं। सो हमें कोई समझ नहीं आ रही कि हमने balochistan के हवाले से क्या करना है। एक तरफ हमें मार पड़ रही है कि हम अपने जो चाइनीज़ इन्वेस्टर हैं उनकी पेमेंट्स नहीं करते, उनके जो लोन्स लिए हुए हैं वो हम रिटर्न नहीं करते। मिसट्रस्ट चाइनीज़ का अपनी जगह पे खड़ा है, सिक्योरिटी उनको जो प्रोवाइड की हुई है उसमें लैप्सेस हैं, तो ये मिलिटेंट्स टाइम एंड अगेन जो है वो इंटरफेरेंस कर रहे हैं। सो, एक और दूसरी तरफ इंडिया है।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो जिस बंदे ने कहा है कि cpec के जरिए balochistan को उनके राइट्स मिलेंगे, तो cpec के जरिए बलोचों को कोई अधिकार नहीं मिलेंगे, बल्कि cpec के जरिए जो उन्हें थोड़े अधिकार है वो भी चीन और pakistan मिलके वो छीन लेंगे। और इसीलिए pakistan balochistan में चीनी लोगों के लिए कॉलोनी बना रहा है और उसमें बलोच जो सिटीजन है balochistan के उन्हें घुसने का अधिकार नहीं है। और बलोच ये सब देख रहे हैं तो बलोचों को भी पता है कि pakistan ने जो ये झूठी कहानी सुना है कि cpec के जरिए balochistan का डेवलपमेंट होगा, ये पूरा झूठ है। cpec के जरिए चीन balochistan पे कब्जा करेगा और पाकिस्तानी आर्मी की जैसी हरकतें है, जैसे उन्होंने पीओके का कुछ हिस्सा चीन को मुफ्त में दे दिया, वैसे balochistan को भी वो चीन को दे देंगे, इसमें कोई हैरानी नहीं होगी। तो इसीलिए bla चीनी नागरिकों को टारगेट कर रहा ताकि चीन balochistan से निकले। और जहाँ तक ये चीज़ है कि पाकिस्तानी जो पब्लिक ने कहा है कि cpec balochistan में डेवलपमेंट कर रहा है, तो cpec balochistan में कोई डेवलपमेंट नहीं कर रहा, बलोचों को पानी तक नहीं मिल रहा। पाकिस्तानी सरकार ने 10 साल पहले कहा था कि cpec के जरिए बलोचों को पानी मिलेगा, 10 साल हो गए उन्हें पानी तक नहीं मिला। तो जहां पानी तक नहीं है वहां क्या डेवलपमेंट होगा? तो cpec की ये सब नौटंकी pakistan करता है और bla जानता है, और इसीलिए bla चीनी नागरिक को टारगेट करके चीन को मैसेज भेज रहा है कि चीन इतनी आसानी से balochistan पे कब्जा नहीं कर पाएगा। और जहाँ तक ये चीज़ है कि पाकिस्तानी पब्लिक ने कहा कि चीन कुर्बानी दे, तो चीनी जिंदगी की कीमत पाकिस्तानियों की तरह सस्ती नहीं है, चीन कुर्बानी नहीं देगा cpec के नाम पे। तो इसीलिए मुझे लगता है कि जल्दी balochistan में चीन अपनी सेना को तैनात करेगा। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों एक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.